Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, रेलवे Group-D एग्जाम के लिए टाइम बहुत कम है। अब 17 सितंबर से एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो आपको अब सबसे ज़्यादा रिवीजन पे ध्यान देना चाहिए, रिवीजन को फोकस करना चाहिए। तो उसी के अंतर्गत मैं आपके लिए जनरल साइंस के लिए 70 प्लस यानी 70 से अधिक क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग बार बार पूछे जाने वाले और पिछले वर्षों में ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं। तो इन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल रट लीजिए, पूरा वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल हो सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वीडियो स्किप ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर मेरे द्वारा बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पूरा वीडियो ध्यान से इग्नोर मत करके लास्ट तक जरूर देखिएगा। एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, रिवीजन कर लीजिए, वन लाइनर क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बहुत मददगार साबित हो सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, डिहाइड्रेशन में शरीर का मुख्यतः किस रसायन की कमी हो जाती है? तो डिहाइड्रेशन में शरीर में मुख्यतः किस रसायन की कमी हो जाती है? इसका राइट आंसर है सोडियम क्लोराइड की, ठीक है। किसकी कमी हो जाती है? सोडियम क्लोराइड की। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गैसोहाल जो मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है, किसका मिश्रण है ये? इसका आंसर है पेट्रोल प्लस एल्कोहल का, ठीक है। गैसोहॉल जो मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है, किसका मिश्रण होता है ये? पेट्रोल प्लस एल्कोहल का, ठीक है। ये ऑनलाइन क्वेश्चन है, इसमें मैं डिटेल में चर्चा नहीं करूंगा ताकि आपका रिवीजन फटाफट हो जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? उत्तर है क्लोरीन। क्लोरीन जो है फूलों का रंग उड़ा देती है। और दोस्तों, इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन बताऊंगा वो मोस्ट इंपॉर्टेंट और बार बार पूछे जाने वाले, कई बार एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। और यदि आप रेलवे Group-D एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा ऑनलाइन एक पीडीएफ फाइल तैयार की गई है जो कि रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। उसमें लगभग सभी सेक्शन कवर हैं, जनरल साइंस, जीके, मैथ्स और करेन्ट अफेयर्स के। मात्र तीस रुपये की पीडीएफ फाइल है। आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप उस बुक को परचेज कर सकते हैं। मात्र थर्टी, थर्टी रुपये की बुक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? उत्तर है रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? ये होता है रासायनिक परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा गैस ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है? कौन सी गैस है जो ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है? आंसर है सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड गैस ज्वालामुखी पर्वतों से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, कर्नेलाइट किसका अयस्क है? उत्तर है मैग्नीशियम का। अगला प्रश्न है, समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित रहने वाला लवण कौन सा है? समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित रहने वाला लवण सोडियम क्लोराइड, ठीक है, उत्तर हो जाएगा सोडियम क्लोराइड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या है? इसका आंसर है एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल। एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या है? एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल। अगला क्वेश्चन है, आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? उत्तर है ताप पर। आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? इसका आंसर हो जाएगा ताप पर।
अगला प्रश्न है, चूने के पानी का रासायनिक नाम क्या है? उत्तर है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चूने के पानी का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अगला प्रश्न दोस्तों, आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए क्या मिलाया जाता है? इसका उत्तर हो जाएगा एल्यूमिनियम चूर्ण। ठीक है, आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? एल्यूमिनियम चूर्ण। और दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मैं रेलवे के लिए ऐसी डेली वीडियोस लेकर आ रहा हूँ। इससे पहले मैं रेलवे के लिए जनरल साइंस और करेंट अफेयर्स के बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ। तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा आपको, तो उस लिंक पर भी क्लिक करके आप देख लीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, डालडा बनाने के लिए किया जाता है? उत्तर है वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण। ठीक है, डालडा बनाने के लिए क्या किया जाता है? वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण। अगला प्रश्न है, दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन में किससे परिवर्तित करते हैं? उत्तर है नाइट्रेट में। दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तित करते हैं? नाइट्रेट में। अगला प्रश्न है, टेलकम पाउडर बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? टेलकम पाउडर बनाने में थियोफेस्टस, ठीक है, थियोफेस्टस खनिज का उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन थे? न्यूट्रॉन के खोजकर्ता थे जेम्स चैडविक। कौन थे? James Chadwick. अगला प्रश्न है, बारूद बनाने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? उत्तर है सल्फर का। किसका? सल्फर का। ठीक है, बारूद बनाने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? सल्फर का। अगला प्रश्न दोस्तों, आईसी चिप्स, आईसी चिप्स बनाने में किसका प्रयोग होता है? उसका आंसर है सिलिकॉन का। ठीक है, आईसी चिप्स बनाने में सिलिकॉन का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है, सबसे कठोर धातु कौन सा है? जो सबसे कठोर धातु है कौन सा है? प्लेटिनम जो है दोस्तों सबसे कठोर धातु है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? रक्त का पीएच मान होता है, रक्त की पीएच वैल्यू होती है 7.4। अगला क्वेश्चन है, क्षारीय मृदा की कृषि योग्य बनाने में खेतों में किसका प्रयोग किया जाता है? क्षारीय मृदा की कृषि योग्य बनाने हेतु खेतों में किसका प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? जिप्सम। ठीक है, जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, एल्केन का रासायनिक सूत्र क्या है? एल्केन का रासायनिक सूत्र क्या है? C N H two N plus two. अगला क्वेश्चन है, क्रायोजेनिक ईंधन तापमान में किस सिद्धांत पर कार्य करता है? क्रायोजेनिक ईंधन तापमान के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आंसर है निम्न ताप पर। अगला क्वेश्चन है, अतिचालकता किस स्थिति में होती है? अतिचालकता किस स्थिति में होती है? इसका आंसर है प्रतिरोध शून्य हो रहने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टोरेज बैटरी में किन का प्रयोग किया जाता है? स्टोरेज बैटरी में किन का प्रयोग किया जाता है? सीसा। अगला क्वेश्चन है, नैनो टेक्नोलॉजी संबंधित होती है, तो यह है सूक्ष्मता से। अगला क्वेश्चन है, किसी एक सुपर कंडक्टर का नाम बतावें। इसका आंसर है नियोबियम।
अगला क्वेश्चन है, अप्सरा परमाणु रिएक्टर में कौन सा तत्व ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? अप्सरा परमाणु रिएक्टर में कौन सा तत्व ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? यूरेनियम। फिर अगला प्रश्न है, खाना वाला सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो खाना बनाने वाला सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। ये क्वेश्चन इजी लेकिन कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ, कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इजी क्वेश्चन में गलती नहीं करना है आपको, सोडियम बाइकार्बोनेट। नेक्स्ट है, बायोगैस का प्रमुख अवयव क्या है? इसका आंसर है मीथेन। बायोगैस का प्रमुख अवयव है मीथेन। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस के विनिर्माण में किसका प्रयोग किया जाता है? उत्तर है दोस्तों जिप्सम का। प्लास्टर ऑफ पेरिस के विनिर्माण में किसका प्रयोग किया जाता है? जिप्सम का। अगला क्वेश्चन है, अग्निशामक यंत्र में किसका प्रयोग किया जाता है? उत्तर है बेकिंग सोडा का। अग्निशामक यंत्र में किसका प्रयोग किया जाता है? बेकिंग सोडा का। अगला क्वेश्चन है, कपड़ा धोने के साबुन किससे बनाया जाता है? जो कपड़ा धोने वाले साबुन होते हैं, कास्टिक सोडा तथा वसा, ठीक है, कास्टिक सोडा प्लस वसा। अगला क्वेश्चन है, चीनी को साफ करने के लिए किसका प्रयोग किया, किया जाता है? हड्डी चारकोल। अगला क्वेश्चन है, चूने जल को दूधिया कौन सी गैस कर देती है? CO2। अगला क्वेश्चन है, स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किसका होता है? स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान होता है बकरी का, जो कि एवरेज होता है थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस, ठीक है, उनतालीस डिग्री सेल्सियस। अगला है, कौन सा ऊतक शरीर के तापक्रम को नियंत्रित रखता है? कौन सा ऊतक है जो शरीर के तापक्रम को नियंत्रित रखता है? संयोजी ऊतक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वायुयान के टायरों में हवा भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? वायुयान के टायरों में हवा भरने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? हीलियम का। किसका? हीलियम का। अगला क्वेश्चन है, सिंदूर का रासायनिक नाम है? उत्तर है मर्क्यूरिक सल्फाइड। सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? Mercuric sulphide. अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्लोरोफिल में किस धातु के आयन उपस्थित रहते हैं? क्लोरोफिल में किस धातु के आयन उपस्थित रहते हैं? आंसर है मैग्नीशियम के। मैग्नीशियम के आयन उपस्थित रहते हैं क्लोरोफिल में। अगला क्वेश्चन है, वाइन यानी शराब में उपस्थित रहता है एथिल अल्कोहल। क्या? Ethyl alcohol. अगला क्वेश्चन है, सोना का रासायनिक प्रतीक क्या है? सोना का रासायनिक प्रतीक AU। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या होता है? रासायनिक दृष्टि से चीनी होता है सुक्रोज। अगला प्रश्न है, बर्फ के साथ नमक को मिलाने पर इसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका गलनांक जो है तो कम हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात क्या अनुपात होता है? तो वन रेशियो एट। अगला प्रश्न दोस्तों, दांतों और हड्डियों में उपस्थित रहता है कैल्शियम फास्फेट। दांतों और हड्डियों में उपस्थित रहता है कैल्शियम फास्फेट। अगला क्वेश्चन है, चमकीले विद्युत विज्ञापनों में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? उत्तर है नियॉन का। किसका? नियॉन का। अगला क्वेश्चन है, सिक्का किस धातु का बना होता है? तांबा, टिन, ठीक है, तांबा 88 परसेंट, टिन 12 परसेंट। अगला क्वेश्चन है, सौर सेलों के निर्माण में प्रयुक्त होता है? उत्तर है सीजियम।
अगला प्रश्न, लोहे के चादरों पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? कहते हैं गैल्वेनीकरण। ठीक है, लोहे के चादरों पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? गैल्वेनीकरण। अगला प्रश्न, जलवन जर्मन सिल्वर किसका मिश्रण है? तो जस्ता प्लस निकिल का। अगला है, गन्ने की चीनी किसके संयोग से बनी होती है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज। ठीक है, गन्ने की चीनी किनके सहयोग से बनी होती है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज। अगला क्वेश्चन है, किस पदार्थ का प्रयोग मशीनों में स्नेहक यानी लुब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है ग्रेफाइट। अगला क्वेश्चन है, किस खनिज को बेवकूफ़ बेवकूफ़ों का सोना कहा जाता है? किस खनिज को बेवकूफ़ों का सोना के नाम से जाना जाता है, यानी फूल्स गोल्ड? तो आयरन पायराइट या आयरन सल्फाइड को बेवकूफ़ों का सोना के नाम से जाना जाता है। किसको? आयरन पायराइट या आयरन सल्फाइड को। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, हवाई जहाज़ को बनाने में कौन सा फाइबर का प्रयोग होता है? आंसर है कार्बन फाइबर का। ठीक है, हवाई जहाज़ बनाने में कौन सा फाइबर प्रयोग किया जाता है? कार्बन फाइबर का।